Hello everyone, welcome to my channel. इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक Flip-Flop को दूसरे Flip-Flop में कन्वर्ट करने का प्रोसीजर क्या होता है और फिर उसकी हेल्प से हम जे के Flip-Flop को कन्वर्ट करेंगे डी Flip-Flop में। ठीक है, तो आपके पास एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है लाइक डी Flip-Flop को टी में चेंज करो या डी को आप एस आर Flip-Flop में चेंज करो या जे के में Flip-Flop में चेंज करो। ठीक है, तो हम जनरलाइज कर सकते हैं इसको कि जैसे सपोज आपको कन्वर्ट करना है एक्स Flip-Flop को टू वाई Flip-Flop में। ठीक है, यहाँ एक्स और वाई क्या है, एक्स कॉमा वाई बेसिकली क्या है, ये या तो डी होगा या तो टी Flip-Flop होगा या तो एस एंड आर हो सकती है ये, ठीक है ना, वैल्यू। ठीक है, एस आर Flip-Flop को चेंज करना है या जे के हो सकता है। ठीक है, तो आपको बेसिकली देखिए यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे एक्स क्या है, एक्स Flip-Flop आपको गिवन Flip-Flop है, ठीक है, और फिर आपको कुछ एक जुगाड़ लगा के, कुछ एक सर्किट बना के, ठीक है, इसको वाई Flip-Flop में कन्वर्ट करना है। ठीक है ना, तो वाई Flip-Flop यहाँ पे क्या है, रिक्वायर्ड। अब ये कैसे किया जाएगा, देखिए इसके लिए प्रोसीजर क्या है कि आपको बेसिकली करना क्या होगा कि एक्स Flip-Flop को एक्साइट करना होगा। ठीक है, एक्साइट एक्स Flip-Flop. ठीक है, ये कैसे होगा, बाय अप्लाइंग सम लॉजिक। इस लॉजिक में क्या होगा कि हम एक्स को रिप्रेजेंट करेंगे, represent by represent X in terms of in terms of Y, ठीक है ना, जो रिक्वायर्ड Flip-Flop है, ठीक है ना, जैसे डी है या टी है, एस आर या जे के है, in terms of Y and present state that is Q. ठीक, क्यू क्या है, ये एक्स Flip-Flop की ही का आउटपुट है, राइट। तो इस तरीके से आपको लॉजिक लगाना है, आपको रिप्रेजेंट करना है वो एक्स को, ठीक है ना, जो आपके पास गिवन है, ठीक, उसको रिप्रेजेंट करना है इन द टर्म्स ऑफ जो रिक्वायर्ड है उसके इनपुट और प्रेजेंट स्टेट के टर्म्स में। ठीक है, तो एक्साइट करना है आपको, ठीक है ना। अब ये क्यों करना है, so that so that it will have characteristic of characteristic of Y flip flop, ठीक है, या it will behave, the circuit will behave like Y flip flop, ठीक है। तो देखिए यहाँ से क्लियर हो गया। अब इसी की हेल्प से हम पूरा प्रोसीजर डिसाइड, डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है ना। तो अब देखिए इसका प्रोसीजर क्या होगा, ठीक है ना, procedure for conversion of flip flop. अब देखिए इसी का हम यूज कर लेंगे, ठीक। तो देखिए यहाँ पे एक्स फ्लिप फ्लॉप है, वो क्या है, एक्साइट क्या करना है आपको, ये एक्स क्या है, गिवन, गिवन फ्लिप फ्लॉप, ठीक है, और वाई क्या है यहाँ पे, वाई है यहाँ पे रिक्वायर्ड, ठीक है। इस तरीके से आप नहीं भूलोगे और क्वेश्चन को सही तरीके से सॉल्व करोगे। अगर ये समझ में आ रहा है, आपके पास कोई एक डिवाइस है that is X flip flop, उसको आपको एक्साइट करना है। एक्साइट करना है मतलब कि उसको रिप्रेजेंट करना है आपको in the terms of Y and Q. Q क्या है, प्रेजेंट स्टेट ऑफ एक्स, ठीक। क्यों करना है, क्योंकि इट विल हैव, जो सर्किट आप अब जो बनाओगे it will have the characteristic of Y flip flop, ठीक है। तो इसका प्रोसीजर आप देखिए हम क्या लिखेंगे। तो देखिए प्रोसीजर में पहले स्टेप में क्या होगा कि आपको एक कैरेक्टरिस्टिक टेबल बनानी पड़ेगी, किसकी, रिक्वायर्ड फ्लिप फ्लॉप। क्योंकि देखिए मैंने यहाँ पे लिखा भी है प्रोसीजर अभी जो बताया था, it will have the characteristic of Y flip flop, जो कि रिक्वायर्ड फ्लिप फ्लॉप है। तो आपको स्टार्टिंग करनी पड़ेगी, एक कैरेक्टरिस्टिक टेबल बनानी पड़ेगी जो भी फ्लिप फ्लॉप आपको रिक्वायर्ड होगा, ठीक है। दूसरे स्टेप में आपको एक्साइटेशन टेबल फिल करनी होगी, बनानी पड़ेगी, किसकी, जो आपको गिवन फ्लिप फ्लॉप है। देखिए मैंने लिखा भी है एक्साइट एक्स फ्लिप फ्लॉप, तो एक्साइटेशन टेबल बनेगी एक्स की और कैरेक्टरिस्टिक टेबल बनेगी वाई की। वाई मतलब रिक्वायर्ड फ्लिप फ्लॉप, एक्स मतलब गिवन फ्लिप फ्लॉप, वही दोनों चीज मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। अब स्टेप नंबर थ्री में क्या होगा कि आपको इन दोनों टेबल को मर्ज करके कन्वर्जन टेबल बनानी पड़ेगी, ठीक है, जिसमें हम रिप्रेजेंट करेंगे, जिसमें हम फाइंड करेंगे बेसिकली एक्स की वैल्यू, ठीक है ना, in the terms of Y and Q, ठीक, इन द नेक्स्ट स्टेप। तो देखिए स्टेप नंबर थ्री में क्या होगा कि आप कैरेक्टरिस्टिक टेबल को दोबारा लिखोगे, एज इट इज कॉपी करोगे, और फिर उसके बाद एक्साइटेशन टेबल की हेल्प से, ठीक है, आप फाइंड करोगे क्या, कन्वर्जन टेबल। एक्साइटेशन टेबल की हेल्प से आप फाइंड करोगे गिवन फ्लिप फ्लॉप का इनपुट, ठीक है ना।
जो कि क्या होगा in the terms of required flip flop inputs and present state. देखिए वही लिखा हुआ है यहाँ पे, एक्स को हमें रिप्रेजेंट करना होता है, ठीक है, in the terms of Y and Q, ठीक। तो इतना हम करेंगे पहले स्टेप नंबर थ्री में। अब बस इसके बाद जो भी हमें गिवन Flip-Flop का इनपुट मिलेगा टेबल में, ठीक है, उसको हम मिनिमाइज्ड फॉर्म में फाइंड करेंगे सो that हमें कम से कम लॉजिक गेट्स की रिक्वायरमेंट हो, ठीक है। और ये काम करेंगे with the help of K map, ठीक है। और इन द लास्ट स्टेप क्या होगा, बस आपको सर्किट ड्रॉ करना पड़ेगा, लॉजिक सर्किट डायग्राम ड्रॉ करना पड़ेगा यूजिंग that expression, ठीक है ना, जो अभी हमने फाइंड किया है। तो ये दोनों स्टेप भी मैं यहाँ पे नोट कर ले रहा हूँ, ठीक है। फिर इसके बाद आते हैं हम क्वेश्चन पे, जिसमें हम कन्वर्ट करेंगे जे के Flip-Flop को डी Flip-Flop में, राइट। तो यहाँ पे हमने स्टेप नंबर फोर लिख दिया है, मिनिमाइज्ड एक्सप्रेशन फाइंड करना होता है हमें, ठीक है ना, किसके लिए, एक्स के लिए, ठीक है, in the terms of Y and Q, ठीक है। जो हम क्वेश्चन में देखेंगे तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा बाय यूजिंग के मैप। और फिर इसी एक्सप्रेशन का यूज़ करके आपको एक लॉजिक सर्किट डायग्राम ड्रॉ करना होता है, ठीक है। अब आते हैं हम क्वेश्चन के ऊपर, जिसमें हमें कन्वर्ट करना है जे के Flip-Flop को डी Flip-Flop में, राइट। तो देखिए अब इसमें हमें क्या करना है, क्वेश्चन में हमें जे के Flip-Flop को कन्वर्ट करना है डी में, ठीक है। तो आप पहले ये फाइंड कीजिए कि गिवन Flip-Flop कौन सा है जो हमारे पास है, गिवन Flip-Flop आपको जे के Flip-Flop गिवन है, ठीक, और रिक्वायर्ड क्या है, रिक्वायर्ड Flip-Flop ये है डी Flip-Flop. पहले तो ये क्लियर कर लीजिए क्या है और क्या हमें बनाना है, कौन सा Flip-Flop हमें तैयार करना है, रिक्वायर्ड क्या है। तो जो हमें रिक्वायर्ड होता है, ठीक है, step number one, step number one में देखिए हमने क्या लिखा था कि fill the characteristic table of the required flip flop. तो जो रिक्वायर्ड है उसकी पहले हमें कैरेक्टरिस्टिक टेबल यहाँ पे इम्प्लीमेंट करनी है, तो पहले वो इम्प्लीमेंट कर लेते हैं, ठीक। तो यहाँ पे तो देखिए स्टेप नंबर वन में हमने कैरेक्टरिस्टिक टेबल हमें फिल करनी है किसकी, डी Flip-Flop की। तो इसमें क्या होगा, डी, क्यू एन और क्यू एन प्लस वन, ठीक। तो डी और क्यू की डिफरेंट वैल्यूज़ क्या हो सकती हैं, zero zero, zero one, one zero and one one. Q N plus one क्या हो गया, ये कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन से आपको पता होगा कि Q N plus one D के इक्वल होता है। तो डी जीरो है तो जीरो, डी जीरो है तो जीरो, वन है तो वन और वन है तो वन, ठीक है, वन है तो वन और ये भी वन है तो वन, ठीक है। ये तो हो गई फर्स्ट स्टेप में कैरेक्टरिस्टिक टेबल ऑफ डी। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या फाइंड करना है, देखिए स्टेप नंबर टू में, स्टेप नंबर टू में लिखा हुआ है fill the excitation table of the given flip flop. तो हमें गिवन Flip-Flop की एक्साइटेशन टेबल यहाँ पे इंप्लीमेंट करनी है।
तो गिवन क्या है हमें जे के, तो नेक्स्ट स्टेप में हमें जे के की एक्साइटेशन टेबल बनानी है, तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, राइट। देखिए एक्साइटेशन टेबल में हमें क्या फिल करना होता है, क्यू क्यू एन, ठीक है ना, प्रेजेंट स्टेट, नेक्स्ट स्टेट और जे और के की वैल्यू हमें फाइंड करनी होती है, इसमें फिल करनी होती है, राइट। तो यहाँ पे zero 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 one one zero one one चार कॉम्बिनेशन होंगे प्रेजेंट स्टेट और नेक्स्ट स्टेट के लिए, राइट। अब इसकी वैल्यू को कैसे फिल करते हैं, वो तो बहुत सिंपल तरीका है। क्या हम लिखते हैं यहाँ पे zero one cross cross zero one cross cross. तो स्टेप नंबर टू में एक्साइटेशन टेबल हो गई। अब नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, देखिए इसमें लिखा हुआ है हमें करना है दोनों टेबल को मर्ज और फाइंड करनी है कन्वर्जन टेबल, ठीक, जिसमें हमें गिवन Flip-Flop की वैल्यूज़ को हमें फाइंड करना होगा, ठीक है ना, in the terms of required flip flop input and present state, ठीक है। तो देखिए इसमें देखिए स्टेप नंबर थ्री में, अब देखिए कन्वर्जन टेबल में हमें क्या करना होगा कि जो भी स्टेप नंबर वन में कैरेक्टरिस्टिक टेबल है जिसमें डी क्यू एन और क्यू एन प्लस वन दिया हुआ है, ये एज इट इज़ हमें कॉपी कर देनी है, हमें यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे क्यू एन और Q N plus one already है, Q N Q N plus one already है, जे और के है तो जे और के हमने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। तो पहले यहाँ पे ये वाली टेबल को एज इट इज़ कॉपी कर देनी है, राइट। तो हम यहाँ पे कॉपी कर दे रहे हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमें जे और के की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। अब हम ये वाली table as it is copy नहीं करेंगे, ये वाला portion as it is copy नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे क्यू एन और क्यू एन प्लस वन की जो वैल्यूज़ हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे जे और के की वैल्यू फिल कर देंगे। जैसे देखिए यहाँ पे जीरो जीरो दिया हुआ है तो यहाँ पे जीरो जीरो ढूंढेंगे, जीरो जीरो पहले ही दिया हुआ है तो यहाँ पे क्या लिखा है जीरो क्रॉस, तो हम यहाँ पे लिख देंगे जीरो एंड क्रॉस, ठीक। इसी तरीके से नेक्स्ट क्या दिया है यहाँ पे वन जीरो, तो वन जीरो में अब देखिए वन जीरो कहाँ दिया हुआ है यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए ये जीरो वन, ये वन जीरो दिया हुआ है, तो वन जीरो के साथ में क्या लिखा है जे और के क्रॉस वन, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे क्रॉस वन, ठीक। इसी तरीके से जीरो वन, तो जीरो वन देखिए ये दिया हुआ है जीरो वन, ठीक, जीरो वन दिया हुआ है, साथ में क्या दिया है इसके वन क्रॉस, तो यहाँ पे लिख देंगे वन क्रॉस। अब लास्ट स्टेट क्या है वन वन, तो वन वन ये दिया हुआ है, इसके साथ में क्या है क्रॉस जीरो, तो यहाँ पे क्रॉस जीरो लिख दिया, ठीक है। तो ये हमारी जे और के की वैल्यूज़ को हमने रिप्रेजेंट कर लिया, ठीक है। अब हमें फाइंड करना है जे और क्यू, जे और के, ठीक है ना, in the terms of D and Q N. अब यहाँ पे नेक्स्ट स्टेट का कोई रोल नहीं रहेगा, तो यहाँ पे डी और क्यू एन कितने वेरिएबल हैं, दो वेरिएबल हैं, तो टू वेरिएबल वाला के मैप हम यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है ना, उसकी हेल्प से जे और के की वैल्यू को हमें फाइंड करना है, राइट।
अब देखिए यहाँ पे जे और के की वैल्यू को हम फाइंड कर लेते हैं in the terms of D and Q N. Q N क्या है, प्रेजेंट स्टेट, ठीक। तो देखिए यहाँ पे जे की वैल्यू क्रॉस कब है, क्रॉस है जीरो वन पैटर्न, मतलब वन पे, तो वन पे यहाँ पे वन फिल कर दिया। फिर टू पे वन जीरो पैटर्न पे क्या है, वन, तो वन और जीरो पैटर्न या that is that is two पे क्या है, वन, और फिर थ्री पे वन वन पे क्या है, क्रॉस, तो यहाँ पे क्रॉस लगा दिया। तो यहाँ पे मिनिमाइज्ड मतलब एक पेयर बनेगा, तो जे की वैल्यू क्या हो गई, डी, ठीक। इसी तरीके से के की वैल्यू क्या होगी, देखिए यहाँ पे क्या है, क्रॉस वन क्रॉस, तो देखिए क्रॉस वन क्रॉस, ठीक है, जीरो वन टू, तो यहाँ पे भी एक पेयर बन जाएगा ये, ठीक। इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो है ना डी की वैल्यू, तो यहाँ पे डी बार लिखेंगे। तो हमें पता लग गया J is equals to D and K is equals to D bar. अब लास्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, बस इसका लॉजिक डायग्राम हम ड्रॉ कर देंगे। तो देखिए स्टेप नंबर फोर में क्या होगा, स्टेप नंबर फाइव, ठीक, हमें देखिए D flip flop, J K flip flop given है, ठीक, तो यहाँ पे हम जे के फ्लिप फ्लॉप का एक ब्लॉक बना देंगे पहले। ये देखिए जो गिवन फ्लिप फ्लॉप है, जे के फ्लिप फ्लॉप का हमने ब्लॉक डायग्राम बना दिया, दो इनपुट हो गए, ये क्लॉक इनपुट हो गया, ठीक है, ये क्या हो गया आपके पास, क्यू और क्यू बार दो आउटपुट हो गए। अब एज पर हमें ये एक्सप्रेशन आपको यहाँ पे इम्प्लीमेंट करना है, राइट। तो जे क्या है, डी के इक्वल, तो लेट सपोज ये क्या है आपके पास, डी, ठीक है, तो डी को, डी इनपुट को आपको एज इट इज कनेक्ट कर देना है जे से, और के क्या है, डी बार, तो यहाँ पे आपको एक नॉट गेट लगाना होगा, ठीक है, और यहाँ से कनेक्ट कर देना, राइट। तो ये हो गए आपके पास कनेक्शन, ठीक है, जे का कनेक्शन और के का कनेक्शन। तो अब ये जो फ्लिप फ्लॉप है वो कन्वर्ट हो गया डी में, मीन्स कि अगर आप इसको एक ब्लैक बॉक्स में बंद कर दें यहाँ पे, ठीक, ठीक है, और ये क्लॉक सिग्नल को बाहर निकाल देंगे, तो यहाँ पे ये क्या है, क्यू, ये क्या है, क्यू बार, आपका ये क्या तैयार हो गया, डी फ्लिप फ्लॉप। इस तरीके से आप जे के को डी में कन्वर्ट कर सकते हैं, राइट। मीन्स कि आपको अगर <clears throat> ये एक ब्लैक बॉक्स में होगा तो आपको लगेगा कि आप डी फ्लिप फ्लॉप यूज़ कर रहे हैं, बट इंटरनली इसमें जे के फ्लिप फ्लॉप है, ठीक है ना। और यहाँ पे ये जो सी है उसी का मतलब क्या है, क्लॉक इनपुट, राइट, ठीक है। तो थैंक यू एवरीवन।